DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत Chaupal Charcha में। मैं हूं मुकुल शर्मा। Chaupal Charcha का कारवां पहुंचा है हरियाणा के पलवल जिले में और यहाँ पर ब्लॉक है हसनपुर, उसी में गांव है जटौली, जहां पर आज हम पहुंचे हैं। और जैसा आप सभी जानते हैं, इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं सरकारी योजनाओं को लेकर, किस तरीके से कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा अलग-अलग योजनाएं जो चलाई जा रही हैं उनका कैसे हमारे किसान लाभ ले पा रहे हैं। आज कार्यक्रम में खासतौर से हम बात करेंगे किसान उत्पादक संगठन के बारे में, जिसे एफपीओ के नाम से भी हम जानते हैं। आइए अब Chaupal Charcha में हम चर्चा की शुरुआत करें। उससे पहले आज हमारे साथ चर्चा में शामिल हो रहे जो विशेषज्ञ हैं उनसे आपका परिचय करा देते हैं।
मेरा नाम सुमित कुमार, कृषि एवं किसान कल्याण विभाग हसनपुर से मैं आपके सामने उपस्थित हूँ।
मैं सतवीर सिंह, जिला परियोजना समन्वयक, पलवल लघु कृषक कृषि व्यापार संघ हरियाणा द्वारा पलवल जिले में नियुक्त हूँ।
मैं डॉक्टर प्रशांत सिंह, पशु चिकित्सक, पशुपालन एवं डेयरी विभाग, हसनपुर से।
और जैसा हमने आपको बताया, जो जटौली गांव है उसके किसान हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। आइए जो यहाँ पर ग्रामीण हैं उन्हीं से हम जानने की कोशिश करते हैं कितना फ़ायदा उनको नज़र आता है जब हम किसान उत्पादक संगठन की बात करते हैं, या कितनी जानकारी उनको एफपीओ के बारे में। यहाँ अगर हम थोड़ा सा पीछे का रुख करें, सबसे पहले हमारे साथ जो किसान हैं, आइए उनसे जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएँ, अपना नाम हमें बता दीजिए।
नमस्कार, सुरेंद्र सिंह गहलोत।
जी, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, जब हम किसान उत्पादक संगठन की बात करते हैं, एक किसान को क्या लाभ इससे जुड़कर मिल सकता है?
जैसा कि आप सभी जानते हैं, छोटी-छोटी जोत हो गई है, छोटे-छोटे किसान हो गए हैं और वो पूरा सामूहिक रूप से यदि हम लोग बीज की बात करें या खाद की बात करें तो सामूहिक रूप से जब हम खरीद करते हैं तो हमारे यहाँ पर बार्गेनिंग पावर आ जाती है। एक हमारे अंदर क्षमता हो जाती है कि हमको एक हज़ार हमारे मेंबर्स के लिए यदि हमको गेहूं का बीज खरीदना है तो करीबन करीबन वो हमारे लैंड होल्डिंग जितनी है उसके अनुसार पंद्रह सौ कट्टे यदि हम एक जगह किसी एक स्रोत से खरीदेंगे या किसी विभाग से खरीदेंगे तो हमारी शर्तों पे हमको होलसेल रेट से भी कम दाम पे हमारे गांव में आकर के हमारे किसान के दरवाजे पे हमको वो अच्छी गुणवत्ता बीज उत्पादन हमारे उपलब्ध हो जाएगा।
जी, सरकार भी इसके लिए लगातार प्रयास कर रही है और हमने देखा ना सिर्फ बजट की बात की जाए बल्कि जब कोविड काल में भी एक आर्थिक, अगर विशेष आर्थिक पैकेज का ऐलान किया गया, उसमें भी सीधे तौर पर कहा गया कि कोशिश की जा रही है ज़्यादा से ज़्यादा एफपीओ बने और उसके लिए राशि का भी प्रावधान रखा गया है।
जैसा कि इसमें तीन मुख्य रूप से तीन संस्थाएं इस पर काम करती है। एक नाबार्ड है जो ब्लॉक लेवल पे एफपीओ का निर्माण करती है, उनका संवर्धन करती है, उनको ट्रेनिंग देती है, उनको एक्सपोजर विजिट कराती है और उसके बाद सामूहिक रूप से उनका कोई प्रोसेसर यूनिट लगाने में उनकी मदद करती है। उसमें सरकार की तरफ से उनको एफपीओ वाइज उनको अलग-अलग मद में उनको सहायता दी जाती है।
जी।
और इसी तरह से जो एनएसडीसी है वो अपने कोऑपरेटिव पे काम करती है और वो भी अपनी तरफ से अपने एफपीओ बनाते हैं। और इसी तरह से एसएफएसी है वो क्लस्टर लेवल पे एफपीओ के निर्माण में जुटा हुआ है और नाबार्ड इसमें से अपने ब्लॉक लेवल पे पांचों हमने एफपीओ या निर्माण कर दिया है।
चलिए बिल्कुल बैठ सकते हैं आप। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो देखिए कैसे जो एफपीओ हैं इनकी कवायद शुरू की गई, लक्ष्य हमारे सामने रखा गया जो दस हज़ार एफपीओ हैं वो बनाने का। लेकिन ख़ासतौर से यहाँ अगर हरियाणा की हम बात करते हैं, किस तरीके से यहाँ पर जो एक मुहिम है वो तेज़ होती नज़र आ रही है, ख़ासतौर से जो युवा हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, उनकी क्या राय है इस बारे में ये जान लेते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएँ। जी, नाम बता दीजिए अपना।
जी, मेरा नाम सागर चौहान, अन्नामृत फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी का मैं चेयरमैन हूँ।
जी जी।
तो हमने यहाँ पे अपनी कंपनी की स्टार्टिंग की है नाबार्ड के माध्यम से।
जी।
और यहाँ पे हम <clears throat> क्योंकि हमारे यहाँ पे किसान जो हमारी सरकार की स्कीम आती हैं उनका फ़ायदा नहीं ले पाता, उन्हें पता ही नहीं पड़ती कि क्या स्कीम आ रही है।
हम्म। जी।
तो इसके लिए हम किसान को बताते हैं टाइम टू टाइम कि ये स्कीम आ रही है, ये ऐसे जैसे कि
हम्म। लेकिन आप खुद एक एफपीओ से जुड़े हुए हैं, कैसे जो दूसरा किसान इससे जुड़ना चाहता है जुड़कर फायदा ले सकता है?
जी ए, मैं बता रहा हूँ, यही चीज़ बता रहा हूँ मैं। जैसे कि अभी गेहूं की बिजाई हो रही है तो मार्केट से 1500 से 2000 का एक बीज का कट्टा मिल रहा है।
जी।
और हम हमारे यहाँ से 20 किलोमीटर दूर सरकारी दुकान है जिससे साढ़े नौ सौ का कट्टा, नौ सौ चालीस का कट्टा पड़ता है वो।
हम्म।
तो हमने सभी अपने किसानों को सबको गोल करके वहाँ से कट्टा मंगवा के अपने किसान को यहीं प्रोवाइड कराए थे।
हम्म।
तो ऐसा ही फायदा मिल जाता है।
यानी कई सुविधाएं मिल सकती हैं।
हाँ जी।
जी चलिए बैठ सकते हैं आप भी। तो देखिए कई सुविधाएं जो हैं वो आपको मिल सकती हैं और ये जैसे हम लगातार कहते हैं जो बदलाव है वो हमें नज़र आ रहा है, लेकिन जो हमारे अनुभवी किसान हैं उनका क्या मानना है इस बारे में ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर पहली पंक्ति में आप देख सकते हैं काफ़ी हमारे उम्रदराज और अनुभवी किसान जो हैं वो मौजूद हैं। मैं चाहूँगा आपसे अगर आप खड़े हो जाएँ, अपना नाम हमें बता दीजिए पहले।
नाम राजेंद्र सिंह जी, किसान, गांव जटोली।
जी। राजेंद्र जी, जानना चाहेंगे आपसे, एफपीओ यानी जो किसान उत्पादक संगठन है, इसके बारे में आपने सुना है कुछ कुछ जानकारी इसके बारे में?
तब पहले तो नहीं जी, हमने तो आज यहाँ तो आपने इकट्ठे करे जब हमें मालूम पड़ी है।
जी। चलिए हम आपको पूरी जानकारी देंगे, लेकिन क्या आपको लगता है अगर किसान अकेले के बजाय समूह में अगर कुछ काम कर रहे हैं तो वो ज़्यादा लाभकारी हो सकता है?
अब एक दूसरे सब कोऑपरेट करेंगे, सस्ता भी पड़ेगा, बढ़िया पड़ेगा, अच्छा अच्छा रहेगा।
जी। हम्म।
हाँ तो खूब ये अच्छी स्कीम बढ़िया है।
अच्छा, आपको ये लग रहा है, लेकिन और कैसे किसान की जो आय है उसमें बढ़ोतरी आपको लगता है कि इस तरीके से हो सकती है?
हम्म।
अगर एक साथ किसान सारे काम करेंगे तो?
न तरीका तो बढ़िया है, बढ़ोतरी भी है जाएगी, पर चलेगी आगे जब भी तो है।
हम्म जी,
आ, चलाओ या बनाओ जो तुमने कंपनी बनाई है अपनी।
यानी इसी तरह चलता रहे ये।
हाँ हाँ।
सरकार देखिए उसके लिए निगरानी भी करती है और अभी हम ऑनलाइन प्रणाली की भी अगर बात करें तो एक तरीके से पारदर्शिता जो है वो नजर आती है।
हाँ।
अब क्या लगता है कि जो लापरवाहियां हैं कम हो रही हैं, कुछ फर्क पड़ेगा इससे?
हाँ। ना फ़र्क तो पड़ेगा जी। हाँ, फ़र्क पड़ेगा।
चलिए बिल्कुल बैठ सकते हैं आप भी। तो देखिए उन्होंने कहा कि ये जो प्रणाली है ये चलते रहनी चाहिए और फर्क इससे भी पड़ेगा। यहाँ जैसे कि जो एक युवा किसान थे उन्होंने भी कहा कि जो योजनाएं बनती तो हैं लेकिन जब धरातल पर पहुंचती हैं वहां पर शायद जानकारी का अभाव रह जाता है। हमारे साथ यहाँ कृषि विभाग से भी जो हमारे विशेषज्ञ हैं वो मौजूद हैं, आइए अब उनसे जान लेते हैं। डॉक्टर साहब यहाँ जानना चाहेंगे आपसे किस तरीके से जो जानकारी है वो मुहैया कराई जाती है और खासतौर से एफ पी ओ की अगर बात की जाए कितना लाभ इसके जरिए किसानों को मिल सकता है।
सबसे मेन बात है, हमको एक संगठन में रहना है और उस हिसाब से काम करना है जिससे अधिक से अधिक हमें फ़ायदा मिल सके। जैसे अभी एक फार्मर बता रहे थे कि हमें 940 का कट वहाँ से बैग मिलता है, लेकिन यहाँ हमारी लोकल मार्केट में वही बैग पंद्रह से दो हज़ार रुपये तक मिलता है। जब एक हम संगठन बनाएंगे, उसी हिसाब से हम काम करेंगे तो हमको बेनिफिट तो होगा ही होगा। और हम भी ये चाहते हैं कि एक संगठन आगे बढ़े और थोड़ा सरकार का भी सहयोग रहे और किसान भी इसमें सहयोगता दिखाएंगे, तभी ये संस्था आगे चलेगी। अगर सबका सहयोग रहेगा तभी ये सारा काम हो पाएगा। सबसे मेन बात यह है, देखो सबसे बड़ी चीज़ है संगठन। संगठन रहेगा, किसानों का भी रहेगा और ऊपर वाले जो ऑफिसर्स हैं वो कोऑपरेट करेंगे तब ये सक्सेस हो पाएगा। मैं चाहूँ कि ये सिस्टम अच्छा चले, बढ़िया चले और किसानों को अधिक से अधिक फ़ायदा हो और भी जो भी योजनाएं आए, जैसे भी ये संगठन है, जैसे एफपीओ है, जो भी है, तो किसानों को अधिक से अधिक लाभ होना चाहिए।
जी बिल्कुल। तो देखिए जाना आपने किस तरीके से हमारे जो किसान उत्पादक संगठन हैं ना सिर्फ अब कवायद यहाँ एक हम कह सकते हैं शुरू हो चुकी है, तेज़ी से जो हमारे एफ पी ओज़ हैं उनका निर्माण किया जा रहा है। किसानों की रुचि भी इसमें दिखती है क्योंकि लाभ यहाँ पर अब किसानों को मिल सकता है। आगे भी आपको कार्यक्रम में हम जानकारी देंगे किस तरीके से एफ पी ओ से हमारे किसान लाभ ले सकते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
बीमारियों से कैसे बचेगी फसल? मवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज, कितनी लगेगी खाद? किसानों के हर फोन का विशेषज्ञ देंगे जवाब। देखिए हेलो किसान लाइव सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत Chaupal Charcha में। आज हम बात कर रहे हैं किसान उत्पादक संगठन यानी एफपीओ के बारे में। और ब्रेक पे जाने से पहले आपने जाना भी किस तरीके से इसके ज़रिए हमारे जो किसान हैं उनको फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन किसान जो है सिर्फ कृषि तक सीमित नहीं है, बल्कि खासतौर से पशुपालन की भी अगर बात की जाए, क्योंकि कृषि और पशुपालन एक दूसरे के पूरक माने जाते हैं, वहाँ पर क्या संभावनाएँ हमारे किसानों के लिए हैं, पशुपालकों के लिए हैं, इसके बारे में भी हम जानने की कोशिश करते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएँ। जी, अपना नाम बता दीजिए।
जी। नाम सतवीर, गांव जटौली, एक साधारण किसान हूँ।
जी। जी बिल्कुल। देखिए, पहले तो जो हमारे किसान हैं वो विशेष होते हैं, साधारण बिल्कुल नहीं है, आप अन्नदाता हैं।
जी। हाँ।
जानना चाहेंगे आपसे, जब किसान उत्पादक संगठन की हम बात करते हैं तो कृषि से जोड़कर देखा जाता है, लेकिन पशुपालन जो है उसके जरिए भी हमारे जो किसान हैं उनको आमदनी होती है।
हम्म। हम्म।
क्या आपको लगता है किस तरह की संभावनाएं हैं यहाँ पे?
हम्म। हाँ, आमदनी होती है।
लेकिन अगर किसान यहाँ पर एक अपना संगठन बनाएंगे, ना सिर्फ जो दूध है उसके जरिए धन कमाए, बल्कि उसके जरिए कई उत्पाद हम तैयार कर सकते हैं, तो वहाँ आपको लगता है ज़्यादा मुनाफा मिल पाएगा?
हम्म। जी। हाँ, कर सकते हैं। हम मिल पाएगा।
लेकिन हमारे किसान कर नहीं पाते हैं, क्या वजह आपको लगती है?
किसान इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास साधन नहीं है।
जी।
जी।
यानी जो प्रसंस्करण की मशीनें हैं वो उपलब्ध नहीं हो पाती हैं या महंगी रहती हैं।
हाँ जी, हाँ। हाँ, जैसे ये खोवा पनीर बनाना है या कोई और साधन है, दूध का उत्पादन जो है उसके लिए उसके पास साधन नहीं है और बेचने के लिए जैसे हमें ज़्यादा दूर तक मेहनत करनी पड़ती है, दूर जाना पड़ता है।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
ये ये किसानों के सामने समस्या है।
जी। लेकिन एफपीओ से जुड़ के जो साधन भी उपलब्ध होंगे, कैसा आप मानेंगे फिर इसको?
कुछ जी। हाँ, फिर मानेंगे हम।
काफ़ी अच्छा है।
जी हाँ।
चलिए बिल्कुल बैठ सकते हैं आप। तो देखिए, साधन जब उपलब्ध हो जाएंगे तो शायद किसान की चिंताएं जो हैं काफ़ी हद तक कम हो सकेंगी। कुछ और भी हैं, और जैसा कि ना सिर्फ अनुभवी बल्कि जो युवा हैं वो क्या सोच रखते हैं इस बारे में, ये जानना और भी हमारे लिए ज़रूरी है। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएं, अपना नाम हमें बता दीजिए।
जी, मेरा नाम रोहित चौधरी है। मैं अन्नामृत फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी में डायरेक्टर हूँ।
जी। रोहित जी, जानना चाहेंगे आपसे, आप खुद एक एफपीओ से जुड़े हुए हैं, लेकिन जब हम पशुपालकों की बात करते हैं वहां पर कैसे जो हमारे एफपीओ हैं वो मदद कर सकते हैं उनकी?
हाँ जी। सर, जहाँ तक पशुपालन की बात है तो ये <clears throat> सबसे ज़्यादा अनऑर्गेनाइज सेक्टर है और इसमें अपार संभावनाएं हैं।
हम्म।
मैं खुद एक डेयरी चलाता हूँ, तो हमारे यहाँ जो वीटा डेयरी है वो सौ सैंपल पे अड़सठ रुपये देती है और हमने, क्योंकि हम एफपीओ से जुड़े हुए हैं, तो हम अपने किसानों को सौ पे सत्तर रुपये देते हैं।
जी। जी।
तो इस तरीके से ये अनऑर्गेनाइज सेक्टर है और इसमें अपार संभावनाएं हैं।
हम्म। हम्म।
किसानों के लिए अपने जो है हम ये प्रोवाइड करवा रहे हैं कि जो ऋण है सब्सिडी पे जो मिलता है, उसके अलावा पशु केसीसी है और और भी जो सुविधाएं सरकार की हैं वो सारी हम अपने किसानों को मुहैया करवा रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो एफपीओ से बहुत बड़ा फ़ायदा है पशु पशु रखने वालों को।
जी। जी, आपसे पहले जिन किसान से हमारी बात हुई उन्होंने कहा साधनों की कमी है, किसान चाहता तो है आगे बढ़ना, क्या इसके जरिए साधन तमाम मिल पाते हैं?
सर, ऐसा है कि अभी ये इनिशियल स्टेज पे है, तो अभी शुरुआत में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर हम एफर्ट मारेंगे तो हमको सामान भी मिलेगा, सारी चीज़ें मिलेंगी, तो उससे सभी को फ़ायदा होगा।
हम्म। जी। जी, बहुत बहुत जी, शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। तो देखिए रोहित जी ने बताया कि कैसे सबको फ़ायदा हो सकता है और ये बेहद ज़रूरी कि ना सिर्फ ऐसी जो सोच है वो हम सीमित रखें, बल्कि हर किसान को ये जानना चाहिए कि कहाँ उनको लाभ मिल सकता है, कहाँ उनके लिए संभावनाएं मौजूद हैं। कुछ और भी किसान यहाँ पर हैं, आइए उनसे बातचीत कर लेते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएं, अपना नाम बता दीजिए।
सूरज मेंबर जटौली।
सूरज जी, जानना चाहेंगे आपसे, जो हमारे एफपीओ हैं या पशुपालकों की सिर्फ बात की जाए, कैसे उनकी आमदनी को हम बढ़ा सकते हैं?
आमदनी है जी टाइम पे उनके लिए खल है, बिनौला है, दूध के लिए उत्पादन के लिए मशीन है, सैंपल के लिए मशीन है, वो मिलनी चाहिए हमको।
हम्म। जी। हम्म।
अगर हम दूध को यहाँ से पलवल ले जाते हैं तो भाड़ा ही खा जाता है दूध के उसको, तो काफ़ी महंगा पड़ता है।
हम्म। काफी महंगा पड़ता है। जी, तो क्या आपको लगता है सिर्फ दूध तक एक किसान जो है पशुपालक सीमित रहे या कई अन्य उत्पाद भी तैयार करे?
अन्य उत्पाद भी तैयार कर सकता है, कृषि का उत्पाद भी तैयार कर सकता है।
जी।
उसके लिए हमें जैसे भाई साहब ने बताया था आपको, दो हज़ार में कट्टा मिलता है बैग, और यहाँ नौ सौ चालीस मिला।
हम्म। जी।
अगर वो नौ सौ चालीस में हमको उपलब्ध हो जाए तो किसान को काफ़ी फ़ायदा होगा, लागत कम हो सकती है।
हम्म। यानी लागत कम हो सकती है। लेकिन किसान अगर समूह में रहे या जो संगठन है उसमें अगर रहे तो लागत उसके जरिए भी कम होती है, ये कैसा विकल्प आपको लगता है?
ये बढ़िया विकल्प है। अगर किसान समूह में रहे, एकत्र होकर ले, इकट्ठा करके सामान लाए तो उसमें किसान को बहुत फ़ायदा होगा।
जी, चलिए बिल्कुल बैठ सकते हैं आप भी। तो देखिए किसान जो है इस बारे में जानते हैं कि अगर किसान इकट्ठे रहेंगे, संगठन में रहेंगे तो काफ़ी लाभ मिल सकता है। और ख़ासतौर से जब बात आती है पशुपालन क्षेत्र की, जिसको हम कृषि और जो पशुपालन है पूरक हैं, एक दूसरे के बिना आपको ये अधूरा ही नज़र आएगा। यहाँ भी तमाम संभावनाएं हैं। प्रसंस्करण की जो बात है वो यहाँ किसानों ने कही कि अगर आप एफपीओ से जुड़ते हैं तो आपको जो साधन है वो उपलब्ध हो सकेंगे और एक माध्यम के तौर पर हम एफपीओ को यहाँ मान सकते हैं। इसलिए ज़रूरी यही कि जो किसान है इससे जुड़े। लेकिन और किस तरीके के फ़ायदे जो हैं एफपीओ से जुड़ के एक पशुपालक को मिल सकते हैं, आइए जान लेते हैं। हमारे साथ चर्चा में जो पशुपालन विशेषज्ञ मौजूद हैं उनसे जानना चाहेंगे। डॉक्टर साहब आपसे, क्या फ़ायदे हमारे पशुपालकों को मिल सकते हैं इसके ज़रिए?
ये जो आज हम चर्चा के विषय में जिस पे आज हम यहाँ पे आपके सामने इकट्ठे हुए हैं, ये एफपीओ, ये एक नया कॉन्सेप्ट है। अभी तो एक नया विषय है, लेकिन जैसे जैसे इसकी जानकारी सबको होती जाएगी तो इसके लाभ भी हमारे सामने आते जाएंगे। अब जैसे कि एफपीओ है, हम संगठन बना के एक बहुत लार्ज स्केल पे डेयरी का हम काम किया जा सकता है, क्योंकि वैसे अकेला कोई प्रोसेस करने के लिए दूध को प्रोसेस करके दूध जैसे पनीर हुआ, मक्खन हुआ, खोया हुआ, ये सब बनाना बड़ा कठिन है। लेकिन संगठन में अगर मशीन लग जाती है, वो लग जाती है तो ये होना बहुत आसान है। इसके अलावा एफपीओ से हम जुड़ करके एक बड़ी डेयरी भी खोली जा सकती है, हाईटेक डेयरी, मिनी डेयरी और लार्ज स्केल की 100-200 गाय वाली डेयरी खोली जा सकती है, उसको चलाया जा सकता है। और जब हमारे पास बल्क में प्रोडक्ट होगा तो उसको हम मनमाने दाम पे, अच्छे रेट पे हम उसको बेच सकते हैं। और उसको, क्योंकि दूध है, दूध एक बहुत जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ है, लेकिन अगर हम इसको प्रोसेस कर सकते हैं तो हम उसकी, उससे होने वाली इनकम को कई गुना तक बढ़ा सकते हैं।
इसके अलावा जो अच्छी अच्छी डेयरी खोल करके, जैसे कि नई विभाग की पशुपालन विभाग की योजना है जिसमें बछड़ी ही होगी, हम उसके वो वाला बीज रखवाएं, वो वाली एआई करवाएं जिससे बछड़ी ही हो, तो उससे भी हमें जो है, क्योंकि बछड़ा नहीं होगा तो उससे भी हमारी उत्पादकता में है वो, वो भी हमारी उत्पादकता बढ़ेगी। इसके अलावा अन्य पशुपालन विभाग की जो स्कीमें हैं, हमें उनका भी लाभ लेने के लिए जानकारियाँ जो है आप तक पहुंचाएंगे। इसके अलावा संगठन से जो है नए नए विचारों का भी समावेश होगा, क्योंकि आप लोग बहुत सारे लोग जब संगठन बना के होंगे तो आपकी राय कुछ होगी, आपकी राय कुछ होगी, तो क्या पता एक नई बहुत अच्छी चीज़ निकल के आए, तो जो कि आपके किसानों की आय को बढ़ाने में कारगर होगी।
जी बिल्कुल, देखिए जैसा डॉक्टर प्रशांत ने कहा कि ना सिर्फ उत्पादन पर हमें ध्यान देना है बल्कि पशु उत्पादकता को भी हमें बढ़ाना होगा, जो कि कभी-कभी हमारे लिए गंभीर विषय बन जाता है। और तमाम संभावनाएं हैं हमारे किसानों के सामने, जिनके ज़रिए ना सिर्फ आप अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं बल्कि अपनी लागत को कम करके और भी ज़्यादा मुनाफा आप आने वाले समय में कमा पाएंगे। किस तरीके से किसान उत्पादक संगठन से जुड़कर और तमाम संभावनाएँ आपके सामने हैं मुनाफे को बढ़ाने की, इसके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल Chaupal Charcha में यहाँ वक्त तो चला एक और छोटे से ब्रेक का।
ये कामयाबी है अन्नदाता की। ये कहानी है खेत और खलिहानों की। कैसे करें अपने पशुओं की देखभाल, जानिए गांव-गांव के किसानों का हाल। देखिए गांव किसान सोमवार से शुक्रवार दोपहर बारह बजकर पांच मिनट पर।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत Chaupal Charcha में। आज लगातार हम बात कर रहे हैं किसान उत्पादक संगठन यानी एफपीओ की, और सबसे महत्वपूर्ण बात यही, कोविड काल में भी हमने देखा लॉकडाउन की स्थिति हुई, लेकिन अनलॉक जब हुआ तब भी हमारे जो एफपीओ हैं लगातार काम कर रहे थे। सरकार के भी प्रयास हमें नजर आए, उनको तमाम जो सुविधाएं प्रदान की गई थी। लक्ष्य हमारे सामने है दस हज़ार नए जो एफपीओ हैं उनका गठन करने का। हरियाणा राज्य की अगर बात की जाए तो यहाँ पर पहले पाँच सौ किसान उत्पादक संगठन हुआ करते थे, लेकिन राज्य सरकार ने भी एक अपना लक्ष्य रखा कि और एक हज़ार जो नए एफपीओ हैं उनका गठन यहाँ किया जाएगा। धीरे-धीरे अब ये जो जागरूकता है ये अब किसानों तक पहुँच रही है। किसान अब ना सिर्फ जानना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, बल्कि जुड़ भी रहे हैं। इस गांव की अगर बात की जाए, आपने देखा कई ऐसे किसान हैं जो कि कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं, खासतौर से जब एफपीओ की बात की जाती है या मुनाफे को बढ़ाने की बात की जाती है। लेकिन जो एक युवा किसान है उनकी अगर बात की जाए, उनकी एक अलग सोच है, अलग राय है, और क्योंकि युवा है तो जाहिर तौर पर बदलते भारत की जब हम बात करते हैं, नई पहचान की जब हम बात करते हैं, इनका एक महत्वपूर्ण योगदान यहाँ रह सकता है। क्या इनका मानना है, क्या इनकी राय है, आइए यहाँ जान लेते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएं।
अपना नाम बता दीजिए हमें।
देवेंद्र सरपंच जटौली।
जी देवेंद्र जी, जानना चाहेंगे आपसे, जो किसान उत्पादक संगठन की हम बात करते हैं या आम भाषा में कहा जाए किसान संगठन में रहेगा तो ज़्यादा मुनाफा कमा सकता है, और ऐसे में प्रसंस्करण जो है ना सिर्फ गेहूं या मक्का या जो भी हमारे अनाज हैं उन तक सीमित रहे, बल्कि उनके जरिए कई उत्पाद अब तैयार कर सकते हैं।
सब्जी के उत्पाद में ज़्यादा फ़ायदा होगा।
सब्जी के उत्पाद में आपको लगता है?
जी जी जी।
जी, तो कैसे किसान इससे जुड़ सकता है ज़्यादा से ज़्यादा?
तो क्या ना समूह में ही है इकट्ठा होकर जब ही जुड़ सकता है तो ही फ़ायदा होगा।
हम्म जी, तो आपको लगता है कि प्रसंस्करण की तरफ किसान को आगे बढ़ना चाहिए?
जी बढ़ना चाहिए।
चलिए शुक्रिया, बैठ सकते हैं आप भी। तो देखिए ये ज़रूरी कि किसान जो है प्रसंस्करण की तरफ आगे बढ़ें यहाँ, लेकिन थोड़ा सा हम और जो हमारे किसान बैठे हुए हैं इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे क्या इनका मानना है, क्या इनकी राय है, क्योंकि थोड़ा सा पीछे चलें, मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएं। देखिए जो युवा किसान है, मुस्कुराहट उनके चेहरे पर है, विषय उनके लिए अच्छा है, लेकिन अभी कुछ जवाब देना वो मुनासिब नहीं समझ रहे। मैं चाहूंगा अगर आप खड़े हो जाएं। जी, नाम बता दीजिए अपना।
कुमारपाल ने
जी, क्या आपको लगता है कैसे किसान की आमदनी बढ़ सकती है एफपीओ से जुड़ के?
समूह से ही काम चलेगा इकट्ठे एक
जी, लेकिन आमतौर पर हम देखते हैं किसान को लगता है कि अगर हम गेहूं की खेती कर रहे हैं, धान की खेती कर रहे हैं, सिर्फ अनाज या खाद्यान्न तक सीमित रह जाते हैं। खाद्य प्रसंस्करण की जब हम बात करते हैं, वहां पर आपको क्या लगता है किसान आगे क्यों नहीं बढ़ पाता?
इतनी <clears throat> जागरूकता नहीं है इतनी इसी वजह से ना समूह के हिसाब से चलेंगे जब ठीक रहेगा।
जी जी, तब ज्यादा फायदा रहेगा। चलिए बिल्कुल बैठ सकते हैं आप। और देखिए इन्होंने हमसे बातचीत की, आपने देखा होगा मास्क जो है इनके चेहरे पर नजर नहीं आया क्योंकि सबसे पीछे बैठे हैं, शारीरिक दूरी का भी हम यहाँ पालन कर रहे हैं। लेकिन ज़रूरी यही कि आप भी ना सिर्फ सेहत स्वास्थ्य का ख्याल रखें बल्कि और आपको सजग होना होगा, जो जागरूकता है वो आपको और ज़्यादा दिखानी होगी। एक और युवा यहाँ पर मौजूद हैं, इनसे हम जानकारी ले लेते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएँ। जी, तो देखिए अभी हम कह सकते हैं कि जो युवा हैं इनको जानकारी तो है, लेकिन ख़ासतौर से ये जो जानकारी है ना सिर्फ अनुभव से आती है बल्कि और भी जो किसान हैं उनका क्या मानना है इस बारे में, ये जानने की कोशिश कर लेते हैं। मैं चाहूँगा अगर आप खड़े हो जाएं। जी, अपना नाम बता दीजिए।
सरदार रणवीर सिंह।
रणबीर जी, जानना चाहेंगे आपसे, क्योंकि सूबेदार रणबीर सिंह हमारे साथ हैं यहाँ पर, और ये माना जाता है कि आमतौर पर जो किसान है वो काफ़ी मेहनत करते हैं, लगातार पूरा परिश्रम करते हैं दिन रात, लेकिन आमदनी की जब बात आती है तो उतनी आमदनी नहीं मिल पाती। क्या आपको वजह इसकी नज़र आती है?
इसकी बजाय कारण एक तो हम एक ही खेती पे लगे हुए हैं, जैसे गेहूं है, धान है।
जी।
इसके अलावा अगर हम इसका बदलाव करेंगे, जैसे बागवानी की तरफ जाएं, सब्जी में जाएं, दूध के ऊपर जाएं, दूध है, तब हमारी आमदनी बढ़ सकती है।
हम्म। जी। हम्म। जी। यानी सिर्फ परंपरागत फसलों पर ना रहें हम।
ना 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 रह के आगे कुछ और बढ़ावा दें, तब बढ़ावा दें।
जी। जी। जैसा आपने कहा कि विविधीकरण हमें अपनाना होगा, क्या इसके साथ साथ जो प्रसंस्करण है इस क्षेत्र में आपको लगता है किसान को फायदा मिलेगा?
इसमें फ़ायदा ही मिलेगा, बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा।
जी।
लेकिन इसमें मेहनत है।
हम्म। किसान सिर्फ बाजरा तो उगा लेता है, लेकिन बाजरे के भी जो बिस्किट हैं वो हमें बाजार में मिलते हैं जो कि ज्यादा दाम के होते हैं।
ज़्यादा दाम के होते हैं।
कुछ इस दिशा में किसान को आपको लगता है आगे बढ़ना होगा?
आगे बढ़ना होगा इसमें भी।
चलिए, शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। बैठ सकते हैं आप।
ठीक है।
और भी ज्यादा यहाँ लाभ जो है हमारे किसानों को आने वाले समय में मिल सकेगा। फिलहाल हमारे साथ जो विशेषज्ञ हैं, आइए उनसे भी हम जान लेते हैं कितना लाभ हमारे किसान कमा पाएंगे आने वाले समय में।
जैसा कि आपको मैंने बताया और भी हमारे एक्सपर्ट ने बताया, किसान भाइयों ने भी बताया कि एफपीओ से जुड़ करके हम एक कोई भी कोई भी काम जो है लार्ज स्केल पे कर सकते हैं और हम अपने प्रोडक्ट को प्रोसेस कर सकते हैं, जिससे उसकी वैल्यू बढ़ा सकते हैं और जिससे कि हमारी आमदनी बढ़ जाएगी। जैसे अगर हम दूध को पनीर में या खोए में कन्वर्ट कर लेते हैं तो उसके रेट बढ़ जाता है, और अगर वहीं हम सादा दूध बेचने जाते हैं तो उसकी कीमत कुछ भी नहीं मिलती। तो उसी तरह से एफपीओ से जुड़कर के ही हम लार्ज स्केल पे कोई काम कर सकते हैं, जिससे कि हमें किसानों को लाभ मिलेगा और किसानों की इनकम बढ़ेगी।
जैसा कि आज बताया कि जैसे हमारे इस कोविड टाइम में सबसे ज़्यादा एक किसान वर्ग ही ऐसा था जिन्होंने अपने जो घर नहीं बैठे, इस कोरोना समय में भी किसान वर्ग ने अपनी सभी के लिए मदद की। सभी जब सभी अपने घर में थे तब भी किसान अपना सब्जी की सप्लाई, दूध की सप्लाई अपने सभी वर्ग के लिए पहुंचा रहा था। एक किसान वर्ग ही एक ऐसा वर्ग है जो अपना फसल के टाइम पे बहुत परेशान हो जाता है, लेकिन उसको उसका उचित भाव नहीं मिल पाता। तो स्पेशली पहले तो सभी किसान भाइयों को जागरूक होना पड़ेगा और जो भी सरकार द्वारा उनको सुविधाएं मिल रही हैं उसके लिए उन्हें सारी अपॉर्चुनिटी उन्हें लेनी पड़ेंगी। दूसरा, जो भी हमारा सरकार दे रही है, जैसे कि बागवानी विभाग से और अपना लघु कृषक कृषि व्यापार संघ द्वारा नब्बे प्रतिशत अनुदान पर किसान भाइयों के लिए या अपनी किसान कंपनियों के लिए प्रोजेक्ट दिया जा रहा है, जिसमें वो अपना सॉर्टिंग, ग्रेडिंग, कलेक्शन सेंटर है, पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट, यानी कि किसान अपना फार्म से लेके और अपना कंज्यूमर तक वो सारा उनके लिए सुविधाएं उनको उपलब्ध कराना ही किसान कंपनियों का मकसद होना चाहिए। किसान कंपनी से जुड़ने के लिए किसान कंपनी सभी किसान भाइयों को अपना एक शेयर सर्टिफिकेट इशू करती है, जिसका मतलब होता है कि वो उसमें बराबर के भागीदार हैं।
जी बिल्कुल, उत्पादक से लेके उपभोक्ता तक की जब हम बात करते हैं या फिर बीज से लेके बाजार तक की अगर बात की जाए, तमाम जो कड़ियां हैं इनको एक साथ बांधने का या कहा जाए एक सूत्र में बांधने का काम हमारे एफपीओ जो हैं वो भली भांति कर रहे हैं। और कोशिश यही है कि हर ब्लॉक स्तर पर जहां आवश्यकता है वहां पर एक एफपीओ हो, जिसके तहत हर एक ज़िले का एक खास उत्पाद जो है वो निकल कर आए और उसका बेहतर भाव आने वाले समय में हमारे किसानों को, अन्नदाताओं को मिल सके। फिलहाल आज हमारी इस चौपाल चर्चा में जटौली गांव के जो किसान हैं वो जुड़े, इतनी महत्वपूर्ण जानकारी उन्होंने दी, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।
साथ ही शुक्रिया हमारे आज के जो विशेषज्ञ इस चर्चा में शामिल हुए, आप सभी ने भी इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी हमें और बताया क्यों ज़रूरी है हमारे जो एफपीओ हैं या किसान उत्पादक संगठन है, इससे जुड़कर क्या लाभ हमारे किसानों को मिल सकता है। उम्मीद हम करते हैं जो लक्ष्य हमारे सामने रखा गया है दस हज़ार एफपीओ के गठन का, ना सिर्फ वो पूरा होगा बल्कि उससे पहले हमारे किसानों की जो आमदनी है वो भी दोगुनी हो सकेगी। फिलहाल Chaupal Charcha में वक्त हो चला आप सभी से विदा लेने का, फिर होंगे हाजिर, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।